हेलो गाइस, मैं हूँ पूजा और आप सबका स्वागत है vegindianrecipesbypooja में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ rava dosa की बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी, जिससे आप मार्केट स्टाइल डोसा घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे rava dosa बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ cup चावल का आटा और साथ में इसमें हम मिक्स करेंगे हाफ कप सूजी। ये रेगुलर वाली सूजी है जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं, हमें बारीक वाली सूजी की आवश्यकता नहीं है इसमें। तो यहाँ पे मैंने आधा कप सूजी ले ली है और अब साथ में हम इसमें मिक्स करेंगे साढ़े तीन कप पानी और अब इस बैटर को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें एक लम्प फ्री बैटर बनाकर तैयार करना है। अब इसमें हम डालेंगे एक बहुत ही बारीक कटा हुआ प्याज, मीडियम साइज़ का प्याज लिया है यहाँ पे और उसे बहुत ही अच्छे से बारीक काट लिया है। और अब इसमें मिक्स कर देंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च। ये आप स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें साथ में मैंने डाल दिया है बारीक कटा हुआ करी पत्ता और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें मिलाएंगे स्वाद के अनुसार नमक। ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें मिला देंगे हम एक टीस्पून जीरा। तो ये साबुत जीरा डाला है। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस डोसा को बनाने के लिए हमें बहुत कुछ चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती है, सारा सामान हमारे घर पर आसानी से उपलब्ध रहता है। तो इस डोसे की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो हमारा बैटर तैयार है। अब इसे ढक कर हम छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। तो चलिए इसे ढककर हम रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमारा बैटर अच्छे से सेट हो चुका है। इसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बनाने से पहले। इस डोसे का बैटर इसी तरीके का पतला होता है, आप बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं, ये इसी तरीके से बनकर तैयार होता है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एक तरफ मैंने पहले से ही तवा गरम कर लिया था, तो मैं अब आपको इसको डालकर बताती हूँ। तो इसे हमें थोड़ी हाइट से डालना होता है ताकि इसमें ये जाली बन पाए और हमें जाली के ऊपर बैटर को नहीं पोर करना है। और शेप की तो आप चिंता बिल्कुल मत कीजिए, ये जैसे बन रहा है ये वैसे ही बनाते चले जाइए इसे। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे जब तक कि हमारा ऊपर का सरफेस थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पे कुछ ही सेकंड्स के बाद आप देखेंगे कि आपका ऊपर की सतह डोसा की बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें ड्रिजल करेंगे थोड़ा सा ऑयल और इसे मीडियम फ्लेम पर हम कुक करते रहेंगे जब तक कि ये अच्छे से ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए।
तो आप देख सकते हैं डोसा अच्छे से क्रिस्प और ब्राउन हो चुका है और जैसे ही ये ब्राउन हो जाएगा, ये तवे को अपने आप आसानी से छोड़ देगा। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही इजीली बाहर निकल आता है और हमारा क्रिस्पी ब्राउन डोसा, rava dosa बनकर तैयार हो चुका है। ये मार्केट से भी अमेजिंग डोसा बनकर तैयार होता है। इसी तरीके से हम बाकी के डोसे भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो दूसरा डोसा बनाने से पहले एक बार तवे को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा आप कपड़े के साथ। और आप चाहें तो इसमें कुछ बूंदे पानी की भी डाल सकते हैं, वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती है इस डोसे को बनाने में। तो यहाँ पे मैं आपको दूसरा डोसा भी बताकर डालकर बताती हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी जालियाँ पड़ रही हैं। तो ये मेरा डोस, दूसरा डोसा भी सिक कर तैयार हो चुका तो इसे भी हम सर्व कर लेंगे। तो बहुत ही इजी और अमेजिंग रेसिपी है दोस्तों। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रिस्प करारे डोसे बनकर तैयार हो चुके हैं। इसे आज मैं सर्व कर रही हूँ पीनट चटनी के साथ। अगर आप इस चटनी की रेसिपी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं उसकी रेसिपी भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे तोड़ के आपको भी दिखा रही हूँ ये डोसा कितना क्रिस्प बना है। तो रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आप इसे ट्राई करते हैं तो मुझे बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। और ऐसे ही ढेरों मज़ेदार रेसिपीज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर से कंसिडर कर लें। तो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए। Thanks for watching my channel.